Hello guys, good morning, welcome to my channel medicoinsighthub. जैसे कि अभी हम कैटेगरी देख रहे हैं Antihypertensive drugs की। इससे पहले के वीडियोस में मैंने Antihypertensive drugs के ट्रिक्स बताए थे कि हम इजीली वे में कैसे याद रख सकते हैं, और इससे पहले मैंने कैटेगरी डिवाइडेड करके बता रही हूँ। सो, पहले हमने देखा था AT1 receptor blocker, जिसमें मैंने Telmisartan, जो कि नॉर्मली बीपी की दवाई है और यूजेस होती हैं, तो उसके साइड इफ़ेक्ट और उसका Mechanism मैंने बताया था। सो, आज हम देखेंगे कि ACE inhibitor में जो ड्रग रहती हैं, जो captopril, इनालप्रिल, रेमिप्रिल जो ड्रग्स होती हैं, वो ड्रग्स हमारे बॉडी में कैसे काम करते हैं। एंड जो Antihypertensive drug होते हैं वो मेनली वो मेनली किन किन चीज़ों पे, ऐसे हमारे बॉडी में कौन कौन से Mechanism हैं जिसको वो ब्लॉक करते हैं, इसकी वजह से हमारे जो हाइपरटेंशन रहता है वो कम हो जाता है। So Antihypertensive drug, Antihypertensive drug किस में यूज़ हो रही है, जैसे मैंने बताया हाइपरटेंशन में। अब हम देखेंगे Antihypertensive drug, Antihypertensive drug के Mechanism। Mechanism में क्या होगा, अगर किसी को हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम हो रही है, मतलब उसका जो रक्तचाप है, ब्लड प्रेशर है, वो एकदम से बढ़ जा रहा है, तो वो क्यों बढ़ रहा है? उसका वैस्कुलर रेजिस्टेंस बढ़ रहा है, इस वजह से बढ़ गया। कार्डियक आउटपुट इंक्रीज होता है हार्ट में हमारे, उसकी वजह से भी हाइपरटेंशन हो सकता है। ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है बॉडी में तो भी हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम होती है। वेनस रिटर्न होने के टाइम जो प्रेशर रहता है वो बढ़ जाता है, उसकी वजह से भी हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम हो सकती है। अब ये जितनी चीज़ें बढ़ी हुई हैं, इन सभी चीज़ों को Antihypertensive जो ड्रग रहता है उस वो क्या करता है, कम करता है, या तो इन फंक्शंस को क्या करेगा, वो ब्लॉक करेगा। सो, इसमें पहली कैटेगरी है renin angiotensin blocker. Renin angiotensin blocker दो चीज़ों पे काम करेगा, ये ब्लड वॉल्यूम को कम कर देगा और या वैस्कुलर रेजिस्टेंस को कम कर देगा। डायरेटिक्स क्या करेगा, हमारे बॉडी में जो ब्लड वॉल्यूम रहेगा उसको कम करेगा। किसके थ्रू, यूरिन के थ्रू। यूरिन के थ्रू यूरिन पास आउट होगा, जिससे कि ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा और ब्लड प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा। उसके बाद तीसरा देखेंगे हम सिंपैथेटिक इनहिबिटर। सिंपैथेटिक इनहिबिटर मैंने बताया था ट्रिक्स में कि इसके अंतर्गत कैटेगरी आती है alpha, beta, alpha plus beta blockers. Then ये किस किस चीज़ों पे काम कर रही है, ये वेनस रिटर्न, कार्डियक आउटपुट और वैस्कुलर रेजिस्टेंस को कम करती है। और जो वेसोडायलेटर्स ड्रग होते हैं ये वैस्कुलर रेजिस्टेंस को कम कर देते हैं। अब हम कैटेगरी डिवाइड करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये renin angiotensin system inhibitor होता क्या है।
What is renin, मतलब ये जो रेनिन है ये कहाँ से आया और इसका काम क्या है। तो आप देख सकते हैं ये हमारी गुर्दा है, किडनी। किडनी में जो इसका फंक्शनल और स्ट्रक्चरल जो यूनिट रहता है वो होता है नेफ्रॉन। मतलब किडनी के अंदर जो भी फंक्शन होता है वो किसके थ्रू होता है, नेफ्रॉन। अब नेफ्रॉन में आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, यहाँ पे एक गोल सा बना हुआ है, ये है जक्स्टा ग्लोमेरुलर। जक्स्टा ग्लोमेरुलर जो सेल्स रहते हैं, जो कोशिका रहती है, वही रेनिन प्रोड्यूस करती है। अब इससे पहले के वीडियो में मैंने बताया था कि रेनिन का काम क्या होता है। अब ये जो एंजियोटेंसिनोजेन है, एंजियोटेंसिनोजेन जो होता है ये हमारे जो, अ, लीवर रहता है वहाँ से प्रोड्यूस होता है। इससे पहले के वीडियो में मैंने ये चीज़ पूरी डिटेल में बताई है, अगर आपने वो देखे। देन इनका कन्वर्शन हो रहा है एंजियोटेंसिन फर्स्ट से सेकंड में। अब फर्स्ट से सेकंड में कन्वर्ट होने के लिए इसे एक एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है जिसे एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम बोला जाता है और ये लंग से प्रोड्यूस होती है। अब मेनली एंजियोटेंसिन जो सेकंड रहता है, यहाँ पे पूरा खेल इसी का है। एंजियोटेंसिन जो सेकंड रहता है यही हमारे बॉडी में जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट रहता है, ब्लड प्रेशर रहता है, वाटर इंटेक रहता है, एंटीडायरेटिक्स हार्मोन सिक्रेशंस रहते हैं, इनको ये क्या करता है, इंक्रीज करता है और मैनेज करके रखता है। अब अगर हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम हो गई या कोई भी किडनी की प्रॉब्लम हो गई तो ये इररेगुलेट हो जाती है। इररेगुलेट होने से इनके जो प्रेशर्स रहते हैं वो और बढ़ जाते हैं। बढ़ने से प्रेशर क्या हो जाता है, हाइपरटेंशन जैसी बीमारियां हो जाती हैं। देन एंजियोटेंसिन सेकेंड से ये थर्ड में कन्वर्ट होता है, थर्ड से फोर्थ में कन्वर्ट होता है। जो एंजियोटेंसिन थर्ड है वो इंक्रीज़ करती है एल्डोस्टेरॉन के सिक्रीशन को, जो कि ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने में काम आती है, और वेसो कॉन्स्ट्रिक्टर कराती है। वेसो कॉन्स्ट्रिक्टर मतलब क्या होता है, जो ब्लड वेसल्स होती हैं हमारे बॉडी में, उस ब्लड वेसल्स को ये सिकुड़ाता है। कंट्रक्शन मतलब सिकुड़ना, सिकुड़ाता है, जिससे क्या होता है, प्रेशर बढ़ता है। ये जो पूरा मैंने बताया इसे रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम बोला जाता है। ये इसके सिस्टम के अंतर्गत आता है। अब हम देखेंगे ड्रग। ड्रग captopril, इनालप्रिल, जो कि हम कौन सी कैटेगरी में पढ़ेंगे इसे, ACE_inhibitor में। ACE_inhibitor में captopril, इनालप्रिल, रेमिप्रिल, ये सभी चीज़ें आती हैं। सो ये ड्रग्स कैसे वर्क करेंगी, जो कि इसे ACE_inhibitors बोला जा रहा है। तो अब मान लो, अ, किसी को हाइपरटेंशन हो गया तो हम ये ड्रग उनको सामने वाले पेशेंट को या मरीज को दे रहे हैं, तो उस टाइम पे ये ड्रग क्या करेगी, जो कन्वर्शन हो रहा था एंजियोटेंसिन फर्स्ट से सेकंड में, वो ये ACE जो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम है इसको ही ये क्या करेगी, ये ड्रग ब्लॉक कर देगी।
अब इसका कन्वर्शन ही नहीं हो पाएगा तो एंजियोटेंसिन सेकेंड का फॉर्मेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब फॉर्मेशन कम होने की वजह से जो ब्लड प्रेशर रहेगा वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, जिससे कि ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा। देन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स या एडवर्स इफ़ेक्ट भी होते हैं। एडवर्स इफ़ेक्ट, एडवर्स इफ़ेक्ट में पहला चीज़ हो सकता है हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन की प्रॉब्लम इसलिए हो सकती है क्योंकि पहली बार में किसी किसी पेशेंट को साइड इफ़ेक्ट ये हो जाती है कि पहली बार जब वो लेते हैं तो उनकी बॉडी कंज्यूम नहीं कर पाती और वो हाइपो में चले जाते हैं, मतलब उनका ब्लड प्रेशर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। देन दूसरा हाइपरकैलेमिया। हाइपरकैलेमिया, हाइपरकैलेमिया मतलब क्या होता है, जो हमारे बॉडी में पोटेशियम रहता है उसका बढ़ जाना, जब वो बढ़ जाता है तो हाइपरकैलेमिया होता है। सो, इन ड्रग्स को लेने से हाइपरकैलेमिया की प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से हमें रीनल डिसीजेस भी हो सकती हैं, like acute kidney failure, uraemia जैसे अदर बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। देन कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब सावधानी, कि इन चीज़ों में हमें नहीं लेनी चाहिए, तो इसे इन प्रेगनेंसी टाइम में बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। जो पोटेशियम स्प्रिंग डायरेटिक्स ड्रग हैं लाइक एमिलोराइड, स्पायरोनोलैक्टोन, इनके साथ भी नहीं देनी चाहिए। इनके साथ देने से क्या होगा, हाइपरकैलेमिया हो जाएगा, जैसे कि मैंने पहले बताया। अब ये पोटेशियम है तो इसके साथ देंगे तो पोटेशियम का क्या हो जाएगा, अमाउंट बढ़ जाएगा, जिससे हाइपरकैलेमिया होगा। और प्रेगनेंसी के टाइम में अगर हम ये दवाई देते हैं तो फीटल टॉक्सिसिटी भी हो सकती है। फीटल टॉक्सिसिटी में बेबी का अबॉर्ट भी हो सकता है या उसको बोन डिसीज़ या माइलेजिया जैसे प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं। So thank you so much guys. अगर मेरी ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ये ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए और मैं ऐसे ही वीडियोस और बना पाऊँ। Thank you, thank you so much.